चलो स्टार्ट करते हैं एक पहेली से, सोच समझ के मुझे आंसर देना। ऐसी कौन सी चीज है जो आसान लगने पर आसान लगती चली जाती है और एक बार अगर बच्चों ने मान ली ये टफ है तो टफ लगती ही चली जाती है। एंड द आंसर इज, सोचो, <laughs> क्लास टेंथ में साइंस के अंदर फिजिक्स। फिजिक्स एक ऐसा पार्ट है जो बच्चों ने मान ली होती है ये बहुत टफ है कि सर ये नहीं हो पाती, क्यों? इसमें बहुत सारी चीजें मिक्स हो जाती हैं। एक बार क्लास नाइन पे आते हैं, जब आप क्लास नाइन पे थे ना तो आपने मोशन, आपने force and laws of motion, gravitation, work and energy पढ़ के ये मान लिया कि क्लास टेंथ में भी फिजिक्स उतना ही परेशान करेगी। And the answer is no बच्चा। क्लास नाइन्थ में अगर आप फिजिक्स में जीरो भी थे ना, क्लास टेंथ में आप हीरो बन सकते हो। बहुत अलग है। क्लास नाइन्थ का कोई भी पार्ट क्लास टेंथ से लिंक्ड नहीं है। तो पहले जल्दी से ये मन में हटा लो कि सर क्लास नाइन्थ में अगर फिजिक्स टफ थी, वाकई में क्लास नाइन्थ में एज कंपेयर टू टेंथ वो थोड़ा सा टफ नहीं बोलूंगा, ज्यादा है। और वही आपका क्लास टेंथ में बहुत आसान है। और सिर्फ कितने चैप्टर्स मास्टर करने हैं, जल्दी बोलो, चार चैप्टर्स हैं। और ये चार चैप्टर्स आपको देने वाले हैं 25 मार्क्स है। आज के इस वीडियो पे हम बात करते हैं, मेरा मानना यह है स्ट्रेटजी अगर अच्छी हो बेटा कोई भी सब्जेक्ट आसान लगता है। पढ़ने का तरीका क्या है, आप कैसे पढ़ रहे हो, डू नॉट वरी। कहां पर आए हो, अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म में santosh bhatt sir के साथ आए हो ना, हर एक बात को डिस्कस करके जाऊंगा। और आपको पता है जब संतोष सर प्रॉब्लम लेके आएंगे उसका सोल्यूशन भी लेके आएंगे। डन है क्या? इसीलिए जल्दी से वीडियो की स्पीड कर लो 1.5x, वीडियो पूरी देखनी है बट कम समय पर। उसके बाद जो यहां पर टिप्स मैं देके जाऊंगा वही टिप्स स्टार्ट करेंगे हम कहां पर, क्लास टेंथ फिजिक्स में, और अपने 25 में से 25 का टैग लेके आएंगे। डन, आ जाओ। सो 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 सबसे पहले एक छोटा सा आपका आइडिया कि कौन कौन से चैप्टर फिजिक्स के अंदर कवर होंगे, देखा जाए। ये आपकी क्लास टेंथ का जो बुक का आ, कह सकते हो कंटेंट पेज है, देखा जाए। स्टार्ट होगा यहां से, चैप्टर नंबर नाइन और आपका टेन, नाइन और टेन, इसको मैं रेड से टिक करता हूं। एंड बच्चा आपका जो इलेवन और ट्वेल्व, इसको मैं आपका ब्लू से टिक कर रहा हूं। ऐसा क्यों सर? देखा जाए ये चार चैप्टर्स हैं और ये चार चैप्टर्स आपको कितने मार्क्स देके जाएंगे, जल्दी से बोला जाए आपका, ये प्लीज अपने बुक में मार्क करना, ये आपका 25 मार्क्स आपको देके जाएंगे। खत्म, बस ये चार चैप्टर्स हैं, इसको अलग से देखो। अगर मान लो आप चैप्टर नाइन को स्टार्ट करते हो तो नाइन के बाद सिर्फ टेन करना। मान लो कोई बच्चा स्टार्ट इलेवन से करता है तो इलेवन के बाद ट्वेल्व करना। बात को समझो क्या कह रहा हूं। चैप्टर नाइन और टेन कुछ कुछ लिंक्ड है और इलेवन और ट्वेल्व कुछ कुछ लिंक्ड है। मैं पूछूं क्या ये दो चैप्टर्स इससे लिंक्ड है, तो आपका आंसर नो है। ध्यान दिया जाए, किसी किसी स्कूल में ना पहले चैप्टर इलेवन कराया जाता है और किसी किसी पर नाइन कराया जाता है। जब मिड टर्म का एग्जाम होगा सितंबर के मंथ में, ज्यादातर स्कूल में बच्चों के चैप्टर नाइन और टेन आते हैं, पक्की बात है। तो ध्यान दो, चारों चैप्टर लिंक्ड नहीं है, बट चैप्टर नाइन टेन से है और इलेवन कुछ कुछ आपका ट्वेल्व से है, पक्की बात है ये। तो ये चार चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं।
तो यहाँ ये चार पढ़ने के बाद आपका स्कोर 25 में से 25 होगा। चलो क्या है, अब पहली बात तो फिजिक्स टफ क्यों लगती है? सबसे पहले ना फिजिक्स में होता क्या बच्चा, यहाँ पर चैप्टर के आप पढ़ रहे हो, जैसे केमिस्ट्री की बात की जाए तो पूरी थ्योरी है, बायोलॉजी की बात की पूरी थ्योरी है, बट यहाँ पर थ्योरी के साथ साथ कुछ मैथमेटिक्स के कंसेप्ट लगते हैं जिसको हम न्यूमेरिकल्स कहते हैं। और जब बच्चा न्यूमेरिकल्स सॉल्व करता है उसको लगता है अरे राम मैंने थ्योरी पढ़ी बट मुझसे न्यूमेरिकल्स नहीं हो रही, न्यूमेरिकल्स अच्छा हो गया थ्योरी अच्छी नहीं हो रही है, तो ये दो एक साथ नहीं हो पाते हैं। तो थ्योरी और न्यूमेरिकल साथ साथ जो कर पाएगा उसी की फिजिक्स थोड़ी सी आसान हो जाती है। बात को समझो। अब क्या तरीका है फिजिक्स को पढ़ने का, पहले आपको आइडिया मिल गया। चलो क्या अब यहां पर आ जाओ जल्दी जल्दी से बच्चा देखा जाए। सबसे पहले चार चैप्टर्स हैं, इन चार चैप्टर में सबसे ज्यादा वेटेज कौन रखता है? And the answer is chapter 9। सबसे ज्यादा वेटेज रखने वाला चैप्टर है चैप्टर 9। उसके फर्स्ट, ये फर्स्ट नंबर पे है सबसे ज्यादा मार्क्स। देखो चार चैप्टर मिला के आपको 25 देंगे और ये फिक्स नहीं है। देखो ये मत सोचना कि सर चैप्टर 9 से कितने मार्क्स का आएगा, चैप्टर 10 से कितना आएगा, 11 से कितना, 12 से कितना। बस ध्यान हो चार मिला के आपका 25 है, लेकिन लगभग देखा जाए तो आपका सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे मार्क्स वाले, आपका आंसर चैप्टर 9 है। उसके बाद चैप्टर 11 है, ये सेकंड नंबर पे, डन है क्या। उसके बाद आपका चैप्टर 12 है थर्ड नंबर पे, एंड यस उसके बाद ये आपका फोर्थ नंबर पे, ध्यान रखना। सबसे ज्यादा वेटेज रखने वाला चैप्टर कौन सा है? Chapter number 9, light reflection and refraction है। तो अगर आप ये चैप्टर से स्टार्ट करते हो तो इसका मतलब आप मान लो CBSE की रेस में आगे हो रहे हो। पढ़ने सारे बेटा, क्योंकि आप सबको टॉपर बनना है। टॉपर को चाहे चैप्टर का वेटेज कम हो या ज्यादा, सब पढ़ना पड़ता है। बट ध्यान दिया जाए कि ये ऑर्डर है जहां पर, लेकिन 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 बच्चा ऑर्डर भले मार्क्स का अलग है, बट आपको चैप्टर अगर 9 पढ़ोगे ना उसके बाद 10 ही पढ़ना पक्का। आ जाओ ठीक है। अब फिजिक्स में ना सबसे पहले आप सीधा एनसीईआरटी पे एंटर नहीं कर सकते, सीधा एनसीईआरटी से आपको कोई भी चैप्टर नहीं पढ़ना है। तो कैसे पढ़ा जाए बेटा, देखा जाए अगर आप मान लो केमिस्ट्री या आपका जो बायोलॉजी है उसको आप एनसीईआरटी से डायरेक्टली पढ़ रहे हो, कोई दिक्कत नहीं होगी, आप आराम से पढ़ जाओगे। बट फिजिक्स में आप डायरेक्टली एनसीईआरटी पे नहीं आ सकते हो। इसका मतलब यहां पर देखो सिंपल सी बात है और ये आपको ही पता है, या तो आप किसी ऑफलाइन सेंटर जाते हो, या तो आप यूट्यूब से फ्री पढ़ते हो, या तो आप ऑनलाइन किसी बैच पे आपने एनरोल कर रखा है। तीन बातें होंगी और तीनों बात में आप जिस केस में भी हो मुझे कमेंट जरूर करना। यहां पर आ जाओ, आपको मान लीजिए आप स्टार्ट कर रहे हो chapter 9 light reflection and refraction से। सबसे पहले एक बार ना, चाहे कोई भी टीचर हो, अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हो तो बताऊंगा कैसे पढ़ना है। ये चैप्टर 9 वालों स्टार्ट कर रहे हो आप, एक बार ना एनसीईआरटी को, एनसीईआरटी को उनके लेक्चर से फॉलो करना है। आप अपना प्लीज सॉरी टू से दिमाग मत लगाना, जो वो बोलते जा रहे हैं उसे पढ़ते जाओ, उसको नोट डाउन करते जाओ। एक बार आपको, आपने डिसाइड नहीं करना कि आपको आ रहा नहीं आ रहा, बस आप पढ़ते जाओ, उस पूरे लेक्चर को कंप्लीट करो। डन है क्या? ठीक है।
उसके बाद ना बच्चा आप एक काम करो, एक कॉपी लो, उस कॉपी पे ऐसे एक है ना, एक मान लो क्या दो, ऐसे चार कर लो, ऐसे चार आप मान लो कि एक शीट बना लो और यहां लिख लो चैप्टर नंबर 9 है। डन है क्या? क्योंकि चैप्टर 9 में बहुत सारे फॉर्मूले आएंगे। आप अपनी जो लिस्ट है उसमें मान लो पहला फॉर्मूला आया, आपने लेक्चर देखा, आज की क्लास खत्म हुई, मान लो आज के लेक्चर में संतोष सर ने या किसी टीचर ने दो फॉर्मूले को डिस्कस किया, लिख दो कि फॉर्मूला नंबर 1 और 2 है। और ये शीट करते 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 जैसे जैसे लेक्चर्स खत्म होंगे ये शीट आपकी भर जाएगी। ऐसे ही आप चैप्टर में किसमें करो, 10 में करो, 10 में करो, सेम अच्छा आप चैप्टर 11 पे करो एंड यस आपका चैप्टर 12 पे करो। पक्की बात है क्या? यस सर। बात की जाए अगर फॉर्मूले की, ध्यान दिया जाए चैप्टर 9 में बहुत, आ, बहुत सारे हैं बेटा, मतलब बहुत सारे इन द सेंस है आपका। चैप्टर 10 में बहुत कम है, 11 में बहुत सारे हैं और 12 में ना के बराबर, 12 में ना के बराबर है ही नहीं, मतलब 12 ना के बराबर आ जाओ। तो ऐसे आपने चार शीट तैयार कर ली तो ये आपका बन जाएगा, बोलो आपका फॉर्मूला शीट है। और ये फॉर्मूला शीट आप पूरे साल भर रिवाइज कर रहे होंगे। जो फॉर्मूले आते जाए ना उसको मिक्स मत करो। फिजिक्स में ना थ्योरी अलग पढ़ते जाओ, numericals के लिए अलग से नोट करते जाओ। पक्की बात है, यहाँ पर आ जाओ। और अभी एक कड़वा सच आपको बताऊंगा, डन है क्या? तो जैसे जैसे आप फिजिक्स की जर्नी पे आगे बढ़ोगे आप क्या देखोगे, आपकी जो फॉर्मूला शीट है वो रेडी होती चली जाएगी। इतना सभी को आया, ठीक है। अब बात करते हैं कि आपने थ्योरी पढ़ ली, बोलो यस सर। थ्योरी पढ़ने के बाद एक बार सारे फॉर्मूले का अच्छे से रिकैप करो कि कब कहां लगाना है, कैसे कैसे। उसके बाद आप numericals को सॉल्व करना चालू करो। आप एक हाईलाइटर लेके बैठो, आपको पता है कि Class 10 Physics में मैं चैप्टर 9 पढ़ रहा हूं, जो जो क्वेश्चन आपके numericals है, बोला जाए जो जो क्वेश्चन आपके numericals है। Numericals क्या होते हैं बच्चा? मान लिया जाए कोई क्वेश्चन है कि the focal length of a concave mirror is 12 centimetre, what is the radius of curvature. जहां पर फॉर्मूला लग रहा है फिजिक्स का वो कॉन्सेप्ट जहां मैथमेटिक्स आप लगा रहे हो, इसी को numericals कहते हैं, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स है। तो जो भी numericals होगा ना उसको अलग से हाईलाइट कर दो, ये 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 हाईलाइट क्यों? क्योंकि ताकि जब आप numericals की तैयारी करोगे ना आप उन्हीं क्वेश्चन करना, numericals को थ्योरी के साथ मत इंक्लूड करना। जब numericals थ्योरी एक साथ करोगे आपको दिक्कत होगी। पहले आप एक बार पूरा चैप्टर पढ़ लो, आपने थ्योरी कर ली, आपने फॉर्मूला रिकैप कर लिए, उसके बाद आपने न्यूमेरिकल सिर्फ हाईलाइट कर लो, अच्छा ये न्यूमेरिकल ये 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 ऐसे करके, उसके बाद अलग से कॉपी लेके बैठो और फिर सारे न्यूमेरिकल को सॉल्व करो। कोई न्यूमेरिकल डाउट बनता है आपके जो भी टीचर्स हैं उनसे पूछो कि सर इसमें डाउट आ रहा है मैं क्या करूं। ऐसे करते करते आपको ना ये जो चार चैप्टर्स इसको रेडी करने हैं और सिर्फ स्टार्टिंग में क्वेश्चंस आपको एनसीईआरटी के ही करने हैं और कोई क्वेश्चंस आपको बाहर के नहीं करने। अगर आपका गोल CBSE है तो एनसीईआरटी आपका सफिशिएंट है। अगर मान लो आप एनटीएसई बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उसके साथ साथ उसके जो बुक बैंक है वो भी करो, बट अगर आप CBSE का गोल कर रहे हो तो बस सिर्फ एनसीईआरटी क्वेश्चन करने हैं, पक्का ना। इसके बाद कौन सा बताऊंगा आपको, बात को समझो मैंने क्या बोला है। आप प्लीज चैप्टर पढ़ोगे, एक बार चैप्टर पढ़ लिया, उसके बाद आप यस फॉर्मूला शीट रेडी करें और आप क्वेश्चन को सॉल्व करते जाओ। और क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना, जो थ्योरी है उसको अलग करना, न्यूमेरिकल्स को अलग से हाईलाइट करना, अलग से न्यूमेरिकल्स करना, पक्का। डू नॉट वरी, सबको करेंगे कैसे आ जाओ और मैं कैसे करवाने वाला हूँ, इतना है ना, ठीक है। उसके बाद बच्चा बात की जाए, आप देखा जाए अभी फर्स्ट जल्दी से, तो आप क्या देखोगे, जैसे जैसे आपका ये पूरा पार्ट खत्म होगा आपके सारे फॉर्मूले आपके टिप्स में हो जाएंगे। और न्यूमेरिकल्स के लिए ना बच्चा बहुत परेशान होता है, और एक कड़वा सच है, अगर बोर्ड की बात की जाए तो आपका एक या एक या दो, इससे ज्यादा न्यूमेरिकल्स नहीं पूछे जाते, खत्म बच्चा। और बच्चा पूरे साल भर कि सर न्यूमेरिकल्स नहीं आते, सर न्यूमेरिकल्स नहीं हो रही। अरे न्यूमेरिकल्स के चक्कर में आप ये क्यों मान रहे हो कि आपकी फिजिक्स टफ होती है? फिजिक्स आसान थी, बस चीजें मिक्स हो गई हैं। जब चीजें मिक्स हो जाती हैं उसे अलग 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 करके पढ़ो, डन ना। ऐसे मान लो ना पांच की लड़ाई एक साथ हो रही है, आप पांचों को एक साथ समझा नहीं सकते, इसको अलग कर दो, इसको अलग कर दो, भैया तेरी गलती थी ना, तो जब अलग कर दोगे ना तो आप कंट्रोल कर पाओगे। सेम वैसी कंसेप्ट यहाँ पर है। न्यूमेरिकल्स के चक्कर में ये मत मानो कि आपकी थ्योरी यहाँ टफ है, और ऐसा कर लोगे एक बार। और फिजिक्स में ना आप एनसीईआरटी को रीड करो या ना करो कोई दिक्कत नहीं, बट जो टीचर आपको पढ़ा रहा है उसको कंटिन्यूअसली जैसे जैसे बोल रहा है उसे वैसे करते जाओ। एग्जाम टाइम में एक बार एनसीईआरटी को रीड कर लेना, अभी नहीं बाद में। चलो क्या, अब यहां पर आ जाओ, बी फास्ट। तो अब चाहे फिजिक्स हो चाहे बायोलॉजी हो केमिस्ट्री हो, आपने पहले क्या किया, पहले स्टेप में आपने जब फिजिक्स में ना ध्यान दो, जब तक आपके एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चंस नहीं हो जाते आप कोई और बुक नहीं उठाओगे। अगर आप उठा रहे हो तो फिर आप कुछ गलत कर रहे हो। आपने पहले ये करना है, ठीक है, ये हो जाएगा। उसके बाद सेकंड नंबर पे यहां शिफ्ट हो जाना, NCERT example, free of cost book है, आप सर्च करोगे मिल जाएगी बेटा। एक बार एनसीईआरटी कर लोगे, उसका एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के क्वेश्चन है, और लास्ट में सिर्फ बच्चा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में जो भी आपके न्यूमेरिकल्स या जो भी आपके फिजिक्स के क्वेश्चंस है वो आपको सॉल्व करने हैं। ये तीन कर लोगे, CBSE क्या कोई सही बोर्ड कोई सा एग्जाम सब क्रैक कर लोगे। कंडीशन बच्चा क्या है, आप पहले एनसीईआरटी क्वेश्चंस, फिर एग्जाम्पलर क्वेश्चंस और सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, ज्यादा मत करना। बच्चे बहुत ज्यादा स्कैटर्ड हो जाते हैं, बहुत सही नई नई बुक्स करते हैं, आप करो बट पहले ये, अगर ये तीन हो जाएगी आप मार्केट से कोई सी बुक लेके आओ, टाइम बच रहा कर लो, कोई दिक्कत मुझे नहीं है। डन है कि बच्चा ध्यान दिया जाए, थ्योरी और न्यूमेरिकल्स को एक साथ मत करना, थ्योरी करो, फॉर्मूला रेडी करो और न्यूमेरिकल्स को अलग से करो, पक्का। चलो क्या अब यहाँ पर आ जाओ। एंड बच्चा पार्ट देखो क्या, मैं हर बार एक ही बात बोलूंगा, छोटी सी बोलो क्या, गुड थिंग्स टेक टाइम। बहुत छोटी बात है लेकिन काम की है, टाइम लगता है। कोई भी चीज अगर आपको टफ लगती है टाइम लेगा, और जब तक टाइम नहीं दोगे वो आपका हो ही नहीं सकता। हर चीज, ये नेचर का रूल है, गिव योर टाइम, वो आपका हो जाएगा। बात को समझो, कोई भी सब्जेक्ट हो, कोई भी चीज हो आपको टाइम देना पड़ेगा। गुड थिंग्स टेक टाइम है, ये सब बच्चे कमेंट पर लिखना और थोड़ा पेशेंस रखो। और ये 100% बच्चा 25 में से 25 आप फिजिक्स में स्कोर करोगे और मैं करवाऊंगा। डन। चलो क्या है, अब देखा जाए बेटा, अभी कौन से मंथ में खड़े हो? आपका जून मंथ में खड़े हो। आपका फर्स्ट मिड टर्म एग्जाम कहूंगे सितंबर में, तो आराम से जुलाई है, अगस्त है, आप आराम से जुलाई और अगस्त में यहाँ पर अभी पूरा पूरा टाइम है। जून में जो भी, जो भी आपका बैकलॉग है ना, आप वो जून में प्लीज कंप्लीट कर लो। जुलाई में आपके स्कूल खुल जाएंगे, कुछ के खुल चुके होंगे। जुलाई और अगस्त में आपको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई करनी पड़ेगी क्योंकि सितंबर में एग्जाम्स हैं। डन। बैकलॉग का सारा काम जून पे प्रॉमिस करो। चलो क्या है, अब ऐसे बात करते हैं। यस, कि ना आपके पास जो भी प्रॉब्लम्स है, जैसे आज हमने फिजिक्स के बारे में बात करी, आपके पास जो भी प्रॉब्लम्स है यार मुझे कमेंट किया करो कि सर नेक्स्ट जो लेक्चर होगा ना वो इसके ऊपर आया जाए। आपकी जो भी एक्स वाई जेड, चाहे एकेडमिक हो चाहे नॉन एकेडमिक हो, मुझे बताओ कि सर ये चैप्टर कराओ, सर ये पार्ट कराओ एंड सब कुछ, ता, ताकि मुझे पता लगे बच्चों में डाउट क्या आ रहे हैं। आप जरूर बताया करो कि सर अगली प्रॉब्लम क्या है, आप यहां पर आ जाओ। चलो चलो क्या ठीक है, तो ये सब तो बात कर ली फिजिक्स की। अब सब फिजिक्स को आपके साथ कैसे मास्टर कर सकते हैं बच्चा पार्टी, सबसे पहले ना आप एक काम करो, जल्दी जाओ, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप पहला काम प्ले स्टोर में जाओ, अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड कर लो। उसके बाद ना आप सब बच्चे नीचे डिस्क्रिप्शन में जाओगे ना, मुझे जल्दी जाके आपका अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे फॉलो करो। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि बच्चा फिजिक्स में ना बात की जाए, अब एक नया चैप्टर जो कि चैप्टर नंबर 11 electricity है, वो मैं इस प्लेटफॉर्म पे स्टार्ट करने जा रहा हूँ, और वो भी कुछ में फ्री क्लासेस में। जो आपकी फ्री क्लास होती है बोले तो आपका स्पेशल क्लास है। अनअकैडमी का जो जिसमें आपको एनरोल करना पड़ेगा वो है स्पेशल क्लास है, और इसका कोई चार्ज नहीं है। आप सब आओ और मेरे जो फ्री क्लास हो रही है उसको ज्वाइन करो। इससे क्या होगा, और फर्स्ट टाइम जब ऐप के अंदर आओगे ना तो आपने कोड यूज करना पड़ेगा GYAANI22 है, और ये कोड से आप फ्री क्लासेस को एक्सेस कर सकते हो। देखो यार सिंपल सा है, आप मेरे साथ साथ करोगे ना पूरा फ्लो जो मैं फ्लो बता रहा हूं वो करते चलेंगे। इसलिए अभी जाओ और मुझे, और ये कल से, आज आप वीडियो देखो, कल से नया चैप्टर स्टार्ट होने वाला, कौन सा जल्दी बोलो, चैप्टर नंबर 11 आपका electricity है, और ये क्लास मैं स्केड्यूल कर दूंगा, इसीलिए हर कोई बच्चा वेट मत करो। चलो क्या है, और उसके बाद जब फ्री क्लास कर लोगे ना, जब आपको लगेगा कि यार संतोष सर अब मुझे पूरे साल भर आपसे पढ़ना है, तो फिर आप मेरे तरक्की बैच में भी एनरोल कर सकते हो। तरक्की बैच ऑल सब्जेक्ट को कवर करेगा हालांकि, और इस, और इस प्लेटफॉर्म पे ना जो बैच चल रहा है, मैं चैप्टर नंबर नाइन, यस नाइन और चैप्टर 10 दोनों बच्चे हमारे कंप्लीट हो गए हैं, फिजिक्स के दोनों चैप्टर, और तीसरा स्टार्ट होने जा रहा है। ये बच्चा पेड बैच है, लेकिन अभी मैं ये नहीं कह रहा कि आप पेड बैच में आओ, आप पहले फ्री क्लास में आओ। अगर आपको लगता है कि हाँ सर मुझे मजा आ रहा है, तो फिर आप तरक्की बैच को ज्वाइन कर सकते हो। पक्का लिंक कहाँ मिलेगी, डिस्क्रिप्शन पे। तो ये बैच है, अगर आप चाहते हो कि अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन को लेना, इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा बेटा। अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे अभी चल रहा है 25% का डिस्काउंट, पूरे साल भर का सब्सक्रिप्शन का प्राइस आपका ये रहा बच्चा। तो आप सब अगर अफोर्ड कर सकते हो, गो विद द subscription. मेरे जितने भी बैचेस आएंगे उन सब में आपको एक्सेस मिल जाएगा। मेरे क्या, बाकी जितने भी एडुकेटर्स हैं उन सब में आपको एक्सेस मिल जाएगा। चलो क्या फीस की बात कीजिए बेटा, बहुत एक अफोर्डेबल प्राइस है आपका 584 पर मंथ, 584 पर मंथ अगर आप 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हो। और बच्चा यस, अगर आप 12 मंथ का तो नाइन हंड्रेड पर, 903 पर मंथ है। तो अगर आप ऑफलाइन जाते हो उसको अवॉइड करके यहाँ आ सकते हो, बट कंडीशन क्या आपको आना चाहिए। चलो क्या है, और उसके बाद बेटा बात की जाए इस प्लेटफॉर्म पे मैं आपके एनसीईआरटी के सोल्यूशंस, जल्दी से आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, आपका प्रीवियस क्वेश्चंस, आपका यस आ, कोई भी अपडेट आता है और जितने भी आपको स्टेटिव्स है, ये सब कुछ मैं इस प्लेटफॉर्म पे लेके आऊंगा। फिर से सुन लो, फिजिक्स को मास्टर करने के लिए न्यूमेरिकल्स को अलग कर देना, 4 चैप्टर से 25 मार्क्स देंगे, चैप्टर का वेटेज का डिस्कस किया और साथ में आपने एनसीईआरटी करती जानी है। एनसीईआरटी से पहले एक बार लेक्चर कंप्लीट करना है और जो भी फॉर्मूले आ गए उसके एक शीट बनाओ और शीट वो रेडी हो जानी चाहिए जैसे जैसे चैप्टर खत्म होगा। और इस तरीके से करोगे ना फिजिक्स क्या कोई भी आपका टॉपिक मास्टर होता चला जाएगा। सो मैं उम्मीद करता हूं ये सारे के सारे जो भी टिप्स हैं आप सब कुछ फॉलो करने वाले हो और जल्दी से मुझे प्रॉमिस करो कि सर हाँ जी जो आपने बोला है इन सब चीजों को हम फॉलो करेंगे और अपनी फिजिक्स को टफ मानने नहीं देंगे, टफ नहीं होती है। So thank you so much. और जाते जाते संभल के बोलेंगे, आवाज नहीं आ रही, अच्छे बच्चे कैसे, संतोष सर जैसे abk ssj rocks.